अस्सलाम वालेकुम। Debye-Huckel theory को आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहली बात, हमारे पास इलेक्ट्रोलाइट अगर देखेंगे ना, दो तरह के होते हैं। हमारे पास कुछ इलेक्ट्रोलाइट स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होते हैं, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, और कुछ इलेक्ट्रोलाइट वीक होते हैं, वीक इलेक्ट्रोलाइट। अ स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट ऐसे इलेक्ट्रोलाइट जो कंप्लीटली आयोनाइज हो जाए, ये क्या होता है, कंप्लीटली आयोनाइज्ड हो जाते हैं, अपने आयंस में मुकम्मल तौर पे चेंज हो जाते हैं। मसलन मेरे पास NaCl है, NaCl strong electrolyte है, ये Na plus में चेंज हो जाता है, साथ में Cl negative. HCl strong electrolyte है, H2SO4 strong electrolyte है। इसके बाद बात कर लेते हैं वीक इलेक्ट्रोलाइट की, जो कंप्लीटली आयोनाइज नहीं होते हैं, can not completely ionize, completely ionized, जो मुकम्मल तौर पे आयोनाइज नहीं होते। मसलन मेरे पास है एसिटिक एसिड, एसिटिक एसिड, और इनकी आयोनाइजेशन बढ़ती है, आयोनाइजेशन क्या हो जाती है, बढ़ जाती है with the increase of dilution. जिस तरह हम इसकी डाइल्यूशन को बढ़ाते हैं ना, उसी तरह इनकी आयोनाइजेशन बढ़ जाती है, मतलब इनमें आयंस बनने की सलाहियत ज़्यादा हो जाती है। सही है। अब असल में जो रीज़न बनती है ना, हम हमेशा जो भी इलेक्ट्रोलाइट इस्तेमाल कर रहे होते हैं वो वीक इलेक्ट्रोलाइट, यानी कि उसका डाइल्यूट सोल्यूशन बनाते हैं, बेशक वो स्ट्रॉन्ग हो या वीक हो। वीक का तो चलो हमें समझ आती है कि डाइल्यूट इसलिए बनाते हैं ताकि उसकी आयोनाइजेशन अच्छी हो जाए। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का भी डाइल्यूट सोल्यूशन बनाते हैं, जबकि इसका कंसनट्रेटेड सोल्यूशन नहीं बनाया जाता। कंसनट्रेटेड सोल्यूशन बनाने से इसकी इलेक्ट्रोलाइट करंट गुजरने की सलाहियत कम हो जाती है। हालांकि है स्ट्रॉन्ग, लेकिन करंट गुजरने की सलाहियत इसका इलेक्ट्रोलाइट जो कम्प्लीटली आयोनाइज हो जाता है, इसमें करंट गुजरने की सलाहियत फिर भी कम हो जाती है जब हम इसका कंसनट्रेटेड सोल्यूशन इस्तेमाल करते हैं। इसकी रीज़न क्या है? इसकी रीज़न को एक्सप्लेन करने के लिए हमारे पास Debye-Huckel theory है, वो दोनों के लिए अप्लीकेबल है। सही, बेशक वो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट हो या वीक इलेक्ट्रोलाइट हो। यानी देखो हमने वर्ड लिखा है इलेक्ट्रोलाइट, ये नहीं लिखा कि स्ट्रॉन्ग के लिए वीक के लिए, यानी ये कॉमनली दोनों के लिए ही इस्तेमाल की जा सकती है। Debye-Huckel theory आपकी पैसेज ऑफ आयोनाइजेशन को और आपकी कंसंट्रेशन बढ़ने के साथ करंट गुजरने की सलाहियत क्यों कम हो जाती है, इस चीज़ को एक्सप्लेन कर रही होती है Debye-Huckel theory. किस चीज़ को एक्सप्लेन कर रही होती है? इस चीज़ को एक्सप्लेन करती है। अब ज़रा इसको समझिएगा, हम कहते हैं जी अगर मेरे पास एक बीकर है, ये सेल बना रहा हूँ एक, इस बीकर के अंदर मैंने कोई इलेक्ट्रोलाइट ले रखा है। इलेक्ट्रोलाइट का सोल्यूशन इस तरह बनाते हैं कि आप जिस चीज़ का इलेक्ट्रोलाइट बनाना चाहते हैं ना, उस चीज़ को लो, उसको पानी के अंदर हल कर लो, हल करने के बाद यहाँ पे डाल दो। तो इस साइड पर मैंने एक इलेक्ट्रोड लगा रखा है, इसको समझिएगा ज़रा। एक इलेक्ट्रोड ये लगा रखा है और एक इलेक्ट्रोड मैंने यहाँ पर लगा रखा है। इन दोनों इलेक्ट्रोड्स को मैंने करंट के साथ, बैटरी के साथ कनेक्ट कर रखा है। ये मैंने बैटरी लगा रखी है, पॉजिटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज। यह जो हम बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ जोड़ रहे होते हैं उसको हम नाम देते हैं एनोड का, जिसको नेगेटिव के साथ जोड़ रहे होते हैं उसको नाम दे रहे होते हैं कैथोड का। अब इसके अंदर मैंने ना इलेक्ट्रोलाइट डाला हुआ है। इलेक्ट्रोलाइट ऐसी चीज़ जो आयोनाइज हो जाए। अब सपोज करता हूँ मेरे पास इसके अंदर जो इलेक्ट्रोलाइट है वो अपने आयंस के अंदर बदला हुआ है। कौन से आयंस के अंदर? प्लस और नेगेटिव आयंस के अंदर। तो यूजुअली ऐसा होता है कि जैसे आप इलेक्ट्रोलाइट को कंसनट्रेटेड सॉल्यूशन बनाते हो ना किसी भी इलेक्ट्रोलाइट का, तो उसको पानी के अंदर डालते हो तो उसमें यह काम हो रहा होता है, आपके पास पॉजिटिव आयन को साइडों से घेर लेते हैं नेगेटिव आयन वाले, नेगेटिव आयन वाली चीज़ें साइडों से घेर लेती हैं, अपोजिटली चार्ज्ड आयन सराउंड कर लेते हैं। इसको इस तरह क्या कर लेते हैं, सराउंड कर लेते हैं। और इस तरह हमारे पास एक सिमेट्रिक एटमॉस्फेयर बन जाता है, यानी कि कैटायन के इर्द गिर्द एनायन जमा हो जाएंगे। अगर हमारे पास वो चीज़ एनायन है तो उसके इर्द गिर्द कौन सी चीज़ जमा हो जाएगी, कैटायन उसके इर्द गिर्द जमा हो जाते हैं, पॉजिटिव चार्ज वाली चीज़ें उसके इर्द गिर्द जमा हो जाती हैं। भाई सिंपल सी बात आपने याद रखनी, जब पॉजिटिव चार्ज वाली चीज़ें उसके इर्द गिर्द जमा होंगी तो यहाँ पे भी एक एटमॉस्फेयर बन जाएगा। अब याद रखिएगा इस चीज़ को हम नाम देंगे आयन का, इस चीज़ को हम क्या नाम देंगे, आयन का। और इसके इर्द गिर्द ये जो सारी चीज़ें हमारे पास बन रही हैं, ये वाली चीज़ें, अब ये जो ब्लैक ब्लैक के अंदर है ना, ये वाला इतना पार्ट, ये वाले, ये सारे का सारा पार्ट हम इसको कह रहे होते हैं आयनिक एटमॉस्फेयर, आयनिक एटमॉस्फेयर। बस कहते हैं जब हमारे पास आप करंट नहीं गुजार रहे होते, बैटरी अभी कनेक्ट नहीं की, तो जैसे आप किसी भी इलेक्ट्रोलाइट को आयोनाइज होता है, कोई भी इलेक्ट्रोलाइट पानी के अंदर ऐड करते हो तो उसके इर्द गिर्द ऑपोजिटली चार्ज्ड आयन का एटमॉस्फेयर बन जाता है। ये बात एक याद रखिएगा, ये सबसे बेसिक चीज़ से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, यहाँ से हम आगे जाएंगे, ये बात याद रखनी है। When एन इलेक्ट्रोलाइट, जब कोई भी इलेक्ट्रोलाइट को हम डिसॉल्व कर लेते हैं, electrolyte is dissolved is dissolved in water, the ions, जो आयंस होंगे ना ये सराउंड हो जाते हैं ऑपोजिटली चार्ज आयन से। The ions are surrounded with oppositely charged ion, oppositely charged ion, ये ऑपोजिटली चार्ज आयन से सराउंड हो जाते हैं, सही है, and form and form a symmetric environment, symmetric environment. अच्छा, सिमेट्रिक एनवायरनमेंट का मतलब यह है कि देखो बिल्कुल चारों तरफों से एक जैसा है, इस चीज़ को हम नाम दे रहे होते हैं सिमेट्रिक एनवायरनमेंट का, सही। अगर यहाँ तक बात समझ आ गई ना, आगे वाली चीज़ें बिल्कुल आसान है, इतनी ज़्यादा मुश्किल नहीं होने वाली। इसी चीज़ को दोबारा गौर कर लीजिएगा। हमारे पास जब भी कोई इलेक्ट्रोलाइट पानी के अंदर डाल रहे होते हैं, उसके अंदर जो आयंस होते हैं वो अपोजिटली चार्ज आयन से घिर जाते हैं। अब होता यह है कि कहता आप जैसे ही करंट, दो इफेक्ट पढ़ने, दो तीन चीज़ें पढ़नी है हमने इसके अंदर। सबसे पहले नंबर पर पढ़ेंगे रिलैक्सेशन इफेक्ट और एसिमेट्रिक इफेक्ट। इसकी हेडिंग दे दो कि रिलैक्सेशन इफेक्ट क्या होता है और एसिमेट्रिक इफेक्ट क्या होता है। रिलैक्सेशन इफेक्ट और एसिमेट्रिक इफेक्ट, ज़रा गौर कीजिएगा, ये बड़े आसान चीज़ें हैं, इसको समझते जाइएगा। अब देखो मेरे पास एनोड और कैथोड हैं, मेरे पास ये वाले चार्जेस हैं। मैं सपोज करता हूँ इनमें से कोई भी चार्ज ले लो, तो बेशक पॉजिटिव वाला ले लो या फिर नेगेटिव वाला ले लो, ये आपकी अपनी मर्जी है। मैं यहाँ पॉजिटिव चार्ज वाला ले लेता हूँ। अब मैंने यहाँ पे ना सोल्यूशन के इर्द गिर्द मैं अब सिर्फ इलेक्ट्रोड बनाऊंगा और एक चार्ज वाला ये वाली चीज़ लूँगा, बस। ये मेरे पास सोल्यूशन है इलेक्ट्रोड्स, और ये इलेक्ट्रोड मेरे पास कौन सा है, पॉजिटिव चार्ज वाला, यानी कि एनोड है। एक इलेक्ट्रोड मैंने ये लगाया हुआ है, अब इसको समझते जाइएगा, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, मतलब ये हमारे पास कैथोड है, और ये हमारे पास चार्ज पार्टिकल है। जब तो मैंने इलेक्ट्रिसिटी नहीं दी होगी ना, ना इसके ऊपर पॉजिटिव होगा ना इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होगा, बिल्कुल ये एटमॉस्फेरिक एनवायरनमेंट यहाँ पे बिल्कुल इसके इर्द गिर्द सिमेट्रिक एनवायरनमेंट होगा ऑपोजिटली चार्ज आयन का, सही है। बस ये बात आपने सिंपल सी याद रखनी है। अब जैसे ही मैं यहाँ पे करंट को अप्लाई करता हूँ, क्या करता हूँ, जैसे ही मैं यहाँ पे करंट को अप्लाई करता हूँ तो ये वाला पॉजिटिव चार्ज मैं इसको थोड़ा सा ना दूर करके बनाता हूँ ताकि चीज़ें समझ आ जाएँ, बातें समझ आने की।
ये है हमारे पास नेगेटिव चार्ज वाला। जैसे मैं करंट अप्लाई करूंगा यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आएगा, यहाँ पॉजिटिव चार्ज आएगा, और आपका जो पॉजिटिव चार्ज होगा ये इस साइड की तरफ मूव करेगा, क्योंकि इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज, इसके ऊपर, इस प्लेट के ऊपर नेगेटिव चार्ज। जब ये इस साइड की तरफ मूव करता है ना, तो हमारे पास इस तरह काम होता है कि ये वाली चीज़ इस साइड की तरफ मूव की और आपका ये जो एटमॉस्फेयर है ना इसका, ये डिस्टर्ब हो जाता है। मतलब ये हमारे पास कुछ इस तरह बन जाएगा। ये जब आगे की तरफ मूव करता है ना, ये आपका एटमॉस्फेयर डिस्टर्ब हो जाता है और इस तरह बन जाता है। अब देखो इसके अंदर एक आयन तो नहीं है नेगेटिव, काफ़ी सारा पूरा सोल्यूशन डाला हुआ है। तो अब जब ये इस साइड की तरफ मूव किया, मूव करने के बाद इसका old atmosphere is disturb, old ionic atmosphere is disturb, atmosphere is disturbed. जो ओल्ड आयनिक एटमॉस्फेयर होगा ना बच्चों, वो डिस्टर्ब हो जाता है। डिस्टर्ब होने के बाद हमारे पास थोड़ी देर के बाद जब इस साइड की तरफ मूव करता है, आगे जाके नया, चलो जो नया बन रहा है ना उसको मैं कलर चेंज करके यहाँ पे रिप्रेजेंट कर देता हूँ। नया आयनिक एटमॉस्फेयर बन, इसके इर्द गिर्द बन जाएगा थोड़ी देर के बाद। अब देखो पुराना आयनिक एटमॉस्फेयर डिस्टर्ब हुआ, नया आयनिक एटमॉस्फेयर बन रहा है, इसके दरमियान जो टाइम लगता है इसको रिलैक्सेशन टाइम कहते हैं। सही है। ये क्या हमारे पास है, new ionic atmosphere is formed, new ionic atmosphere, atmosphere is formed. अब यही बात मैंने यहाँ पे लिखनी है, the time which is required to form new ionic atmosphere after the destruction, तबाह होने के बाद, ख़त्म होने के बाद old ionic atmosphere, that time is known as relaxation time. ये डेफिनेशन सिंपल से लिखने लगा हूँ। The time, वो वक्त, which is required, which is required जिसकी ज़रूरत पड़ती है, which is required to build up, बनने के लिए, build up new ionic atmosphere, new ionic atmosphere, new ionic atmosphere बनने के लिए जो वक्त दरकार होता है, आफ्टर द डिस्ट्रक्शन ऑफ, ख़त्म होने के बाद, आफ्टर द डिस्ट्रक्शन, ख़त्म होने के बाद destruction of old ionic atmosphere, old ionic एटमॉस्फेयर, इस चीज़ को हम नाम दे रहे होते हैं, is called, is called relaxation time, relaxation time. इस चीज़ को रिलैक्सेशन टाइम का नाम दे रहे होते हैं। और ये सिंपल सी बात याद रखिएगा। अब होता यह है कि अब जहाँ गौर कीजिएगा, आपका पॉजिटिव चार्ज इस साइड की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, आपके जो नेगेटिव चार्ज होगा इस साइड की तरफ अट्रैक्ट होगा, इसकी वजह से पॉजिटिव चार्ज की स्पीड कम हो जाती है। और ये पहली वजह है कि हमारे पास करंट क्यों कम गुजर रहा होता है, due to the relaxation effect. सही है, हमारे पास क्या हो रहा है यहाँ पर रिलैक्सेशन इफेक्ट आ रहा है, जिसकी वजह से स्पीड ऑफ आयन क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। सही है, the speed of ion is decreased, ये कम हो जाएगी due to the, due to the attraction of, क्योंकि आपकी अट्रैक्शन हो रही है किस चीज़ की, देखो आयनिक एटमॉस्फेयर की अट्रैक्शन हो रही है ऑपोजिटली इलेक्ट्रोड की तरफ, due attraction of ionic atmosphere, ionic atmosphere toward opposite electrode, opposite electrode. आपका जो अपोजिट इलेक्ट्रोड, देखो ये वाला तो इस साइड की तरफ मूव कर रहा है, इससे बिल्कुल अपोजिट कौन सा इलेक्ट्रोड है, ये वाला, उसकी तरफ आपका आयनिक एटमॉस्फेयर मूव कर रहा होता है, जिसकी वजह से इसकी स्पीड कम होगी। ये हमारे पास पहला फैक्ट है जिसकी वजह से इलेक्ट्रोलाइट की एफिशिएंसी कम हो जाती है टुवर्ड अपोजिट इलेक्ट्रोड। तो ये, ये बात हमने यहाँ पे लिख ली है। और इस चीज़ को this effect is known as, this effect is known as relaxation effect, relaxation effect. इस इफेक्ट को रिलैक्सेशन इफेक्ट का नाम दे रहे होते हैं। अब इसके बाद हमारे पास जो सेकंड नंबर पे आ जाता है वो है asymmetric effect. Asymmetric effect, heading दो, एसिमेट्रिक इफेक्ट। असल में हक्कल थ्योरी इन्हीं चीज़ों को एक्सप्लेन कर रही थी। अब एसिमेट्रिक इफेक्ट क्या है, इस पर गौर कीजिएगा थोड़ा सा। अब एसिमेट्रिक इफेक्ट ये होता है कि हमारे पास दो इलेक्ट्रोड लगे हुए हैं, ये हमारे पास पॉजिटिव इलेक्ट्रोड है, ये हमारे पास नेगेटिव इलेक्ट्रोड है। यहाँ पे मेरे पास मॉलिक्यूल था, जैसे मैं करंट अप्लाई करता हूँ ये मॉलिक्यूल इस साइड की तरफ मूव करेगा। जब ये मॉलिक्यूल, देखो ये मॉलिक्यूल था, ये मॉलिक्यूल इस साइड की तरफ मूव करता है, तो जिसको ऑपोजिटली चार्ज्ड एटमॉस्फेयर होता है वो दूसरी साइड की तरफ मूव करेगा।
सारे का सारा पीछे की तरफ। देखो कितने हमारे पास ऑपोजिट चार्ज में, यहाँ पे अगर बात करूँ एक दो तीन चार पाँच छः, छः थे पहले, छः सारे इक्वल, देखो दो आगे दो पीछे दो, एक ऊपर एक नीचे, चारों साइडों पे सेम था। जब आपने करंट नहीं अप्लाई किया, जैसे ही करंट अप्लाई करते हो तो आपके नेगेटिव चार्ज वाले सारे के सारे पीछे आ जाते हैं, आगे की तरफ कोई एक आधा ही रहता है। आगे की तरफ क्या होता है, एक आधा ही रहता है, ये इस साइड की तरफ मूव करता है और आपके नेगेटिव चार्ज वाले इस साइड की तरफ मूव करना शुरू कर देते हैं, और इसके दरमियान में अट्रैक्शन अभी भी बाकी रहती है। इस चीज़ को हम कहते हैं एसिमेट्रिक इफेक्ट। देखो पहले मॉलिक्यूल था आपके इर्द गिर्द एटमॉस्फेयर बिल्कुल गोल था, इसे हम इसको नाम देते हैं सिमेट्रिक। अब यहाँ पे जो एटमॉस्फेयर ये गोल नहीं रहा, क्या हुआ, नेगेटिव चार्ज पीछे की तरफ चले गए। यही हम बात कर रहे थे, जो आपका मेन आयन होता है ना, इसके दोनों साइडों पे चार्ज की कंसंट्रेशन डिफरेंट हो जाती है, यानी कि आगे की तरफ हमारे पास लेस आयंस होंगे, पीछे इसके behind more ions are present, that's why the mobility of electrolyte is decreased. जो मोबिलिटी होती है, स्पीड होती है, वो कम हो जाती है। अब इसके बारे में चंद एक बातें लिख लेते हैं, यानी कि इसमें ऐसा नहीं होता कि आगे कोई आयन नहीं होता, आगे भी कोई एक आधा होगा, सही है। यही बातें होती हैं हमारे पास कि more ions, more ions left behind, इस मॉलिक्यूल के पीछे की तरफ रह जाएंगे, बिहाइंड। क्यों? क्योंकि ये मॉलिक्यूल के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, नेगेटिव प्लेट की तरफ मूव कर रहा है, इसलिए ज़्यादातर मॉलिक्यूल जो हमारे पास एटमो-, आयनिक एटमॉस्फेयर होता है वो पीछे रह जाता है। और less ions, less oppositely charge ion, oppositely charged ion की बात कर रहे हैं, charge ion left in front of, left in front of ion, सही। जो अपोजिटली चार्ज आयन है, ये देखो नेगेटिव चार्ज बाकी सबके ऊपर, ये हम सिर्फ इसकी बात कर रहे हैं। कुछ मॉलिक्यूल, कुछ हमारे पास आयन आगे रह जाता है, बाकी ज़्यादातर हिस्सा पीछे रह जाता है। अब देखो ये पीछे की तरफ से खींच रहे हैं, ये उस फोर्स के साथ नहीं आगे बढ़ पाएगा, सही है। तो यही बात हम यहाँ पे लिखे हैं, the ions present, वो आयन जो कि मौजूद होते हैं प्रेजेंट बिहाइंड, बिहाइंड का मतलब होता है पीछे, behind the ion of interest. Ion of interest का मतलब है जिसके ऊपर हम इंटरेस्ट ले रहे हैं, ये वाले आयन की बात कर रहे हैं, ion of interest. Then the mobility, mobility होता है मूव करने की सलाहियत, mobility is decreased, is decreased, mobility कम हो जाएगी। और इस चीज़ को हम कहते हैं, this effect is known as asymmetric effect. This effect, इस इफेक्ट को नाम दे रहे होते हैं is called asymmetric इफेक्ट, ये हमारे पास एसिमेट्रिक इफेक्ट है। ये सिंपल सी बात याद रखिएगा। अब देखो हमारे पास बात हुई एसिमेट्रिक, जब आपके पास मॉलिक्यूलो इस तरह अपोजिटली चार्ज आयन चारों तरफ से एक जैसे हों तो उसको हम नाम दे रहे होते थे सिमेट्रिक इफेक्ट। सॉरी यहाँ पे नेगेटिव नेगेटिव नेगेटिव, ये ये हमारे पास सिमेट्री मॉलिक्यूल है। अगर हमारे पास इसके सामने कम आ जाए, यानी एक साइड पे ज़्यादा हो जाए आयंस, दूसरी साइड पे बहुत कम हो, उसको हम नाम देंगे एसिमेट्रिक इफेक्ट। यहाँ पे देख लो दोनों में ये हमारे पास सिमेट्रिक मॉलिक्यूल है या सिमेट्रिक एटमॉस्फेयर है, यहाँ पे एसिमेट्रिक एटमॉस्फेयर है। ये असल में रीज़न बनती है कि मॉलिक्यूल उतनी स्पीड से मूव नहीं कर पाता जितनी स्पीड से उसको करना चाहिए, स्पीड डिक्रीज हो जाती है, मोबिलिटी डिक्रीज हो जाती है। इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट है इलेक्ट्रोफोरेटिक इफेक्ट। इलेक्ट्रोफोरेटिक इफेक्ट, इसको भी समझिएगा, बिल्कुल सिंपल सा है। कहता है इलेक्ट्रोफोरेटिक इफेक्ट भी हमारे पास ऑपोजिटली चार्ज आयन की वजह से हो रहा होता है। कहता है हमारे पास अगर ए, कोई भी कैटायन है जो कि ऑपोजिटली चार्ज इलेक्ट्रोड की तरफ मूव करता है तो कुछ हमारे पास ये वाली पॉसिबिलिटी होती है। ज़रा गौर कीजिएगा, वही मैं दोबारा फिर काम सारे का सारा करूँगा इलेक्ट्रोफोरेटिक इफेक्ट को समझाने के लिए। इसके ऊपर काफ़ी सारी गौर कर लीजिएगा, बड़े इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब यहाँ पे ना हमारे पास एक आयन है जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, और याद रखिएगा आप किसी भी चीज़ की सोल्यूशन जो बना रहे होते हैं ना वो पानी के अंदर यूजुअली बनाते हो। कोई भी इलेक्ट्रोलाइट प्रिपेयर करते हो ना उसको पानी के अंदर डिजोल्व करके प्रिपेयर कर रहे होते हो। तो यहाँ पे हमारे पास वाटर के मॉलिक्यूल पॉजिटिव आयन को ऑक्सीजन इस तरह अट्रैक्ट कर रहे होते हैं। ये हमारे पास ऑक्सीजन है, इस वाटर के मॉलिक्यूल को इस तरह अट्रैक्ट कर रही होती है, क्योंकि हमारे पास पॉजिटिव और नेगेटिव के दरमियान में अट्रैक्शन होती है। ऑक्सीजन के ऊपर partial positive charge, partial negative charge होता है, हाइड्रोजन के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होता है, इसलिए पॉजिटिव चार्ज की तरफ ऑक्सीजन एटम होते हैं, जबकि हाइड्रोजन यहाँ पे दूर होते हैं। यहाँ पे दरमियान में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्रिएट हो जाती है, जिसकी वजह से ये हमारे पास मॉलिक्यूल बन जाता है। अब होता यह है कि जैसे ही आप इलेक्ट्रिक करंट अप्लाई करते हो, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। इसको आपने एनोड के तौर पर काम करिए, कैथोड के तौर पर काम करिए। जब ये इस साइड की तरफ मूव करता है तो बाकी हमारे पास वाटर के मॉलिक्यूल पीछे की तरफ मूव करना शुरू कर देते हैं, सही, यानी कि इसको पीछे की तरफ खींचते हैं, जिसकी वजह से इसकी मोबिलिटी कम हो जाती है। इस चीज़ को हम इलेक्ट्रोफोरेटिक इफेक्ट कहते हैं। इस चीज़ को क्या नाम दे रहे होते हैं? इलेक्ट्रोफोरेटिक इफेक्ट, कि आपके मॉलिक्यूल की स्पीड कम होगी due to the presence of a solvent. सही है, हमारे पास क्या है, सॉल्वेंट की वजह से भी हो सकता है और इसके ऑपोजिटली चार्ज आयन की वजह से भी ये काम हो सकता है। जिस तरह यहाँ पे हमारे पास ऑपोजिटली चार्ज आयन पीछे से खींच रहे हैं, सेम काम इस यहाँ पे भी हो सकता है। इसके अलावा सॉल्वेंट भी इसमें इफेक्ट कर सकता है, तो सॉल्वेंट की वजह से हमारे पास मॉलिक्यूल या आयन की स्पीड कम हो जाती है, और ये जो कम हो रही है इसको इलेक्ट्रोफोरेटिक इफेक्ट के नाम से हम कह रहे होते हैं। ये चीज़ आपने याद रखनी है। ये चीज़ें हमारे पास Debye-Huckel theory ने एक्सप्लेन की कि क्यों इलेक्ट्रोलाइट की मोबिलिटी कम हो जाती है। इसकी रीजंस हमारे पास पहली है रिलैक्सेशन इफेक्ट, इस्मेट्रिक इफेक्ट और इलेक्ट्रोफोरेटिक इफेक्ट। ये चंद एक चीज़ें याद रखिएगा। इसके अलावा आपका आयन जब पानी के अंदर से मूव कर रहा होता है ना इस तरह, अब पानी के अंदर खुद की रेजिस्टेंस होती है पानी की, उस रेजिस्टेंस की वजह से भी आयन के अंदर वो मोबिलिटी नहीं रहती जो होनी चाहिए, इस वजह से भी आयन की मोबिलिटी कम हो जाती है। बस ये चंद एक चीज़ें याद रखिएगा, यही हमारे पास है debye-Huckel theory. अल्लाह हाफिज़। और इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो।